20 फरवरी के जिन लोगों का विज्ञान का एग्जाम है वो Bihar Board से मैट्रिक के एग्जाम दे रहे हैं, तो उनके लिए सबसे पहले तो ये वीडियो है और वो लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इसमें जो हम 80 Question लिए हुए हैं इसमें से आपको 20 से 25 Question ऐसे हैं जो बार-बार एग्जाम में रिपीट किया गया है। हो सकता है कि आपका जो एग्जाम 20 फरवरी के होने वाला है विज्ञान का, उसमें भी 15 से 20 Question इसमें से जरूर आ जाए। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। कुछ Question जो है इसमें से Question बैंक में से लिए हैं, कुछ जो है Bihar Board का जो मॉडल पेपर आता है उसमें से लिए हुए हैं, एमईडी का गाइड आता है, ब्रिलियंट का गाइड आता है, सबका मिला करके टोटल 80 Question को लिया गया है। तो 80 Question को आप अंत तक जरूर देखिएगा। फटाफट हम चलते हैं, बिना समय गवाए हुए Question को शुरू करते हैं। पहला Question कह रहा है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जाता है। तो लेंस के लिए प्रयोग किया जाता है, जल का भी प्रयोग किया जाता है, कांच का भी प्रयोग किया जाता है, प्लास्टिक का भी प्रयोग किया जाता है। मिट्टी का प्रयोग जो है वो मिट्टी का प्रयोग जो है लेंस के लिए नहीं किया जाता है। लेंस को बनाने में जल, कांच, प्लास्टिक तीनों चीज का प्रयोग होता है, लेकिन मिट्टी का प्रयोग लेंस को बनाने में नहीं होता है। अगला Question है, निर्गत किरण और अभिलंब के बीच के कोण को क्या कहते हैं? निर्गत किरण और अभिलंब के बीच के कोण को जो है निर्गत कोण कहते हैं। क्या बोलते हैं? निर्गत किरण और अभिलंब के बीच के जो कोण होता है हम उसे निर्गत कोण कहते हैं। क्या बोलते हैं? निर्गत कोण। अगला Question है, किसी माध्यम में अपवर्तनांक का मान क्या होता है? किसी भी माध्यम में अपवर्तनांक का जो मान होता है वो होता है साइन आई बटे sine R. Sine I, sine I बटे में साइन are, इसे म्यू भी बोलते हैं। साइन आई बटे साइन are, इसे म्यू का नाम भी दिया गया है, ठीक है। तो किसी माध्यम में अपवर्तनांक का मान क्या होता है? तो पहला Question हो जाएगा साइन आई बटे साइन are, इसे म्यू का मान भी बोला जाता है। अगला Question है, ये Question जो तीसरा नंबर बताए हैं ये most VVI question है, most VVI question है, कई बार ये एग्जाम में रिपीट किया गया है, तो इस Question को थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा। अगला Question है, सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए सुस्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी होती है। देखिए ये Question भी जो है ये खास करके टेंथ में ही नहीं बल्कि इलेवेंथ ट्वेल्थ में भी Question कई बार पूछा गया है, और ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए भी बहुत बार ये Question आया हुआ है, और टेंथ में तो अथाए मतलब पूछिए नहीं, एक साल अतरा के अगले साल, यहाँ तक कि कई बार ये Question पूछा गया है। हमको लगता है कि अभी तक ले जो है 4 से 5 बार ये Question तो हम खाली देखे हैं कि पढ़ाते समय आया हुआ है। उसके अलावा ये अगर आप Question बैंक उल्टा करके देखें तो लगभग साल 1 या 2 साल अतरा देता है, लगभग साल इस Question को पूछा गया है। इस Question को पूछने का एक और तरीका होता है कि सामान्य दृष्टि के लिए न्यूनतम दूरी कितनी होती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर आप जानते हैं 25 सेंटीमीटर। क्या हो जाएगा? 25 सेंटीमीटर होगा। याद रखिएगा 25 मीटर भी है, 2.5 सेंटीमीटर भी है, 25 सेंटीमीटर भी है और 2.5 मीटर भी है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर 25 सेंटीमीटर। याद रखिएगा most VVI question है।
Most VVI question है, कई बार एग्जाम में रिपीट किया जा चुका है। अगला Question है, दूर दृष्टि वाली आंखें साफ साफ देख सकती है। देखिए ऐसे व्यक्ति जिसको दूर दृष्टि होता है वो क्या कर सकता है, वो जो है वो दूर की वस्तुओं को साफ साफ देख सकता है। यानी ऐसे समझिएगा, जिसको दूर दृष्टि है उसको नजदीक वाला नहीं दिखेगा, और जिसको निकट दृष्टि दोष है उसको निकट का देखेगा, दूर का नहीं देखेगा। यानी जे चीज का उसको दोष है वो चीज उसको दिखेगा, लेकिन उसका अपोजिट नहीं दिखेगा। इसमें क्या कह रहा है, दूर दृष्टि वाली आंखें, यानी जिस व्यक्ति को दूर दृष्टि की प्रॉब्लम हो जाता है उस व्यक्ति को दूर की वस्तु साफ साफ दिखेगा, लेकिन नजदीक के वस्तु नहीं दिखेगा। इसी तरीके से एक होता है निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति को क्या दिखेगा, तो निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति को निकट की वस्तु दिखेगा, लेकिन दूर की वस्तु उसको सही सही नहीं दिखाई देगा। तो Question ये कह रहा है कि दूर दृष्टि वाले आंखें साफ साफ क्या देख सकती है, तो वो साफ साफ दूर की वस्तु को देख सकता है। क्या देख सकता है? दूर की वस्तुओं को वो साफ साफ देख सकता है, बल्कि नजदीक की वस्तुओं को वो साफ साफ नहीं देख सकता है। अगला Question है, कांच प्रिज्म द्वारा उत्पन्न श्वेत प्रकाश के स्पेक्ट्रम में किस रंग का झुकाव ज्यादा होता है? ये भी Question कई बार पूछा गया हुआ है, इसको भी थोड़ा ध्यान से देख लीजिए। यानी कि हम इसमें 80 Question ऐसे रखे हुए हैं जो मोस्ट वीवीआई है, और आपको भी एग्जाम में 80 Question ही बनाने होंगे, और 80 Question में से केवल और केवल आपको जो है 40 Question का जवाब देना होता है। तो देखिए कांच प्रिज्म, कांच जो होता है शीशा जिसको बोलते हैं, कांच प्रिज्म द्वारा उत्पन्न श्वेत प्रकाश, श्वेत का मतलब क्या होता है? उजला। श्वेत प्रकाश के स्पेक्ट्रम में किस रंग का झुकाव अधिक होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बैगनी रंग का। किस रंग का झुकाव सबसे अधिक होता है? बैगनी रंग का झुकाव सबसे अधिक होता है, और सबसे कम झुकाव जो होता है वो लाल रंग का होता है। सबसे कम झुकाव किसका होता है? लाल रंग का। सबसे अधिक जो झुकाव होता है वह बैगनी कलर का, सबसे कम झुकाव लाल कलर का। अगला देखिए, किस उपकरण में धन और स्वर्ण का चिन्ह नहीं होता है? कौन सा ऐसा उपकरण है जिसमें धन और स्वर्ण का चिन्ह नहीं होता है? कुंडली जो होता है, कुंडली जब हम आपको बताएंगे, लेकिन अभी यहाँ पर तो समय है, समय है नहीं, मतलब अभी तो हम यहाँ पर बना रहे हैं, तो कुंडली के बारे में हम अपने चैनल पर वीडियो बना दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। किस उपकरण में धन और स्वर्ण का चिन्ह नहीं होता है? धन और ऋण जो होता है कुंडली में नहीं होता, याद रखिएगा, ये ज्यादा वीवीआई नहीं है। चलिए अगला है 10 ओम, इसको क्या बोलते हैं? इस तरीके से करके ऐसे रहता है, इसको ओम का निशान बोलते हैं। 10 ओम और 20 ओम के दो प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर समतुल्य प्रतिरोध होगा। ये भी Question VVI है, इस तरह के Question आपको बार बार पूछता है। 10 ओम और 20 ओम के दो प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम का मतलब एगो यहाँ पर, एगो यहाँ पर, एगो यहाँ पर, जैसे बैटरी रहता है ना, तो श्रेणी क्रम में जोड़ने पर समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा? समतुल्य प्रतिरोध जो होगा वह 30 ओम होगा। क्या होगा? 30 ओम। यानी 20 और 10 को जोड़ दीजिए तो कितना हो गया? 30, और दोनों को दो से भाग कर दीजिए, अति सॉरी जोड़ दीजिए, सिर्फ रहने दीजिए, क्या कि इसमें यही फॉर्मूला लगेगा। तो 10 ओम और 20 ओम के दो प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर वह दोनों जुड़ जाएगा, तो 10 ओम और 20 ओम कितना हो गया? 30 ओम। इसका आंसर क्या हो जाएगा? 30 ओम। इसका आंसर क्या हो जाएगा? 30 ओम। अगला Question है, बारह वोल्ट विभवांतर के दो, बारह वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच दो कलाम आवेश को ले जाने में कार्य किया जाता है। बारह वोल्ट विभवांतर है, ठीक है, वोल्ट विभवांतर है तो उसके बीच जो होता है दो बिंदुओं के बीच दो कलम आवेश ले जाते हैं। कौन सा आवेश ले जाते हैं? दो कलम आवेश ले जाते हैं। तो ले जाने में किया क्या, ले जाने में कार्य जो है किया जाता है। कौन सा कार्य किया जाएगा? तो ले जाने में जो कार्य हो जाएगा वो चौबीस जूल हो जाएगा। देखिए बारह वोल्ट है और दो कलम ले जाएंगे तो बारह दूना बारह गुने दो, बारह गुने दो हो जाएगा चौबीस जूल, चौबीस जूल, ठीक है, जे पर जूल। विद्युत फ्यूज काम करता है, VVI Question है, most VVI Question है। विद्युत फ्यूज किस पर काम करता है? तो विद्युत फ्यूज होता है वो किस पर काम करता है? धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर काम करता है। विद्युत फ्यूज होता है, विद्युत यानी कि जो इलेक्ट्रिकल जो होता है, इलेक्ट्रिसिटी वाला, तो विद्युत फ्यूज जो है काम किस पर करता है? धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर काम करता है। यदि किसी नरम लोहे को धारावाही कुंडली के गर्भ में रख दिया जाए तो क्या बनता है? यदि किसी नरम लोहा, कौन सा लोहा? नरम लोहा को धारावाही कुंडली के गर्भ में रख दिया जाए तो क्या बनता है? तो वो जो है क्या बनेगा? विद्युत चुंबक बनेगा। यानी किसी नरम लोहा को धारावाही कुंडली के गर्भ में रख दिया जाए तो क्या बनेगा? तो वो विद्युत चुंबक बनेगा। कौन सा चुंबक बनेगा? विद्युत चुंबक बनेगा। अगला Question है, one kilo watt hour, one kilo per hour जो है तुल्य है, यानी वन किलो वाट जो है आवर जो होता है, ये वन किलो हॉर्स पावर होता है, तो इधर है नहीं, वन के डब्ल्यू एच तुल्य होता है, कितने के बराबर हो जाएगा? वन किलो वाट आवर्स जो होता है वो कितने के बराबर हो जाएगा? इसका आंसर अगर आप देखेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री गुने ten to power six joule, three point six गुने गुना है ten to the power six joule जो होता है ये बराबर होता है वन किलो वाट। ये Question भी कई बार पूछा हुआ है, थोड़ा सा देख लीजिएगा ध्यान से, ये Question भी कई बार आया हुआ है, दो तीन बार ये Question आया हुआ है, तो ये भी मोस्ट VVI है। बारह नंबर Question. तेरह है, नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु आवश्यक है। नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु कौन सा चीज आवश्यक है? सिलिकॉन, क्रोमियम, यूरेनियम और एल्युमिनियम। डी इधर आ गया। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर जो हो जाएगा नाभिकीय ऊर्जा को प्राप्त करना है। नाभिकीय ऊर्जा जो होता है वो नाभिक, जैसे कि पेट में नाभिक जो होता है बीच में होता है, उसे ये ऊर्जा जो होता है वो एक जो इलेक्ट्रॉन होता है उसके अंदर में रहता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा यूरेनियम। नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु आवश्यक क्या है? यूरेनियम। कौन सा चीज आवश्यक है? यूरेनियम सबसे ज्यादा जरूरत होता है। यूरेनियम का सबसे ज्यादा जरूरत होता है किसके लिए? नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु। नाभिकीय ऊर्जा अगर प्राप्त करना है, समझ रहे हैं ना तुम लोग, देखो ध्यान से, तुम लोग भी ध्यान से देखो और सब आदमी देखो ध्यान से। नाभिकीय ऊर्जा अगर हमें प्राप्त करना है तो किस चीज की सबसे ज्यादा जरूरत होगा? तो सबसे ज्यादा जो जरूरत होगा यो यूरेनियम का। यूरेनियम जो है वो सबसे ज्यादा महंगा भी माना जा रहा है, ठीक है। अब उसके बारे में बाद में बात करने पहले यहाँ देखो Question, जल से होकर विद्युत धारा प्रवाहित करने पर जल का अपघटन होता है।
H two plus O two मुक्त होता है, तो एच और ओ के आयनों का अनुपात क्या हो जाएगा? देखो जल का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, वो एच टू ओ होता है, ठीक है, जिसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के संयोग करते हैं, H two plus O two को मिलाते हैं तो उसमें होता है। तो इसमें हाइड्रोजन कितना है, दो गो, ऑक्सीजन कितना है, एक गो। तो इसका मतलब क्या होना चाहिए, चौदह का जो आंसर है वो क्या होना चाहिए, चौदह का आंसर जो होना चाहिए, देखो हाइड्रोजन दो गो है तो दो, ऑक्सीजन एक होता है एक, तो दो अनुपात एक, दो अनुपात किसमें है, सी नंबर में, तो दो अनुपात एक। क्लियर, ये Question थोड़ा देख लो ध्यान से। अगला Question है, भोजन का पचना तथा पकाना किस प्रकार की अभिक्रिया है? भोजन का पचना तथा पकाना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो ये जो हो जाएगा उपचयन अभिक्रिया हो जाएगा। कौन सा अभिक्रिया हो जाएगा? उपचयन अभिक्रिया। भोजन का पचना, भोजन अगर पच रहा है और उसको पका रहे हैं तो किस प्रकार की अभिक्रिया हो जाएगा? तो वो हो जाएगा उपचयन अभिक्रिया। कौन सा अभिक्रिया? उपचयन अभिक्रिया। अगला Question है सोलह नंबर, रासायनिक समीकरण F E plus H two O, यानी एफ ई जो होता है लोहा का होता है, एच टू ओ जल हो गया, उसके साथ अगर हम जल के साथ यानी लोहा रख दिए, लोहा पर हम जल रखेंगे तो F E three O four हो जाएगा, प्लस में एच टू को संतुलित करने पर जल में अणुओं की संख्या क्या हो जाएगा। जब हम एच टू ओ को यानी कि एफ ई को एच टू ओ के साथ रिएक्शन करेंगे तो एच टू को तो मुक्त कर देगा, हाइड्रोजन को मुक्त कर देगा, तो उसके बाद जो जल में अणु बचेगा उस अणु की संख्या कितना होगा। तो अणु की संख्या अगर हमें पूछेगा तो अणु की संख्या उसमें चार होगा। वैसे जल की जो अणु होता है एच टू जो होता है पहले तो निकल गया, तो अगर तुम देखोगे तो एच टू ओ होता है, अगर रिएक्शन करेंगे तो यहाँ पर जो तुम्हारा अभी चार आ रहा है, पहले आठ रहता है, ठीक है, सॉरी एच टू को संतुलित करने जल में अणुओं की संख्या, तो जल में जो अणु बचेगा वो बच जाएगा चार, क्योंकि दो यहाँ पर है तो थ्री है और ये वो चार तीन सात है, इधर देखोगे बैलेंस करोगे तो बराबर हो जाएगा आठ, सॉरी छः, तो छः गो में से दो गो के संतुलित कर दिया तो चार गो बचेगा, ठीक है, इसका रिएक्शन कराना पड़ता है, तो रिएक्शन वाला जो जो देखा होगा उसको समझ में आ जाएगा। तो रासायनिक समीकरण F E plus H two O है, उसको रिएक्शन कराएंगे तब जाकर क्लियर होगा, ठीक है, क्योंकि एफ ई थ्री यहाँ पर है तो यहाँ पर भी थ्री रखना पड़ेगा, एच टू ओ है तो एच टू इधर हो गया, ओ है, इसको रिएक्शन करना पड़ेगा, बैलेंस करना पड़ेगा, तब जाकर होगा। सोडियम क्लोराइड के जलीय घोल से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? देखिए कहा क्या रहा है कि सोडियम क्लोराइड के जलीय घोल से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, विद्युत धारा को जब भी प्रवाहित करते हैं तो ये वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है। तो इस प्रक्रिया को जो है हम, हम क्या कहते हैं, इस प्रक्रिया को जो हम है क्लोरोक्षार प्रक्रिया कहते हैं। कौन सा प्रक्रिया बोलेंगे? क्लोरोक्षार प्रक्रिया। यदि अभी इस Question को थोड़ा घुमा करके पूछ दे सब्जेक्टिव में कि क्लोरोक्षार प्रक्रिया क्या है, तो क्लोरोक्षार प्रक्रिया वैसी प्रक्रिया सोडियम क्लोराइड के जलीय घोल से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर जो वियोजित होकर के सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, तो इस प्रकार की प्रक्रिया को हम क्लोरोक्षार प्रक्रिया कहते हैं। अगला Question, चीनी का आणविक सब क्या है, यानी सूत्र क्या होगा? यहाँ पर सब का मतलब सूत्र हो जाता है। चीनी का आणविक सूत्र क्या है, सूत्र होना चाहिए। तो चीनी का आणविक सूत्र क्या हो जाएगा बताओ फटाफट। सी बारह, देखो इसे लिखा रहेगा सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह। ये Question कई बार पूछा गया हुआ है, याद कर लो। चीनी जो तुम खाते हो ना, शुगर, एगो सुअर होता है जो पिग होता है इंग्लिश, एगो सुअर होता है शुगर, जिसको चीनी बोलते हैं इंग्लिश में, तो चीनी जो खाते हो उसका फॉर्मूला होता है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह। ये most VVI question है, कई बार ये Question आया हुआ है, हो सकता है कि बिहार वाला जो 20 तारीख वाला जो विज्ञान के Question है उसमें भी आ जाए। हमारा शरीर किस पीएच परास के अंदर कार्य करता है? हमारा शरीर जो होता है किस पीएच परास के अंदर ही रहता है? तो ऐसा कौन सा पीएच परास है जिसके अंदर हमारा रहता है? तो हमारा बॉडी जो होता है वह 7 से लेकर के 7.8 तक काम करता है। हमारा बॉडी जो होता है वो हमारे बॉडी का पीएच मान जो होता है, बॉडी का यानी कि शुद्ध बॉडी का जो एक तरह से नॉर्मल जो एवरेज अगर लेकर के चले तो 7 होता है। तो 7 से लेकर के 7.8 तक ले पीएच जो है काम करता है। पीएच का फुल फॉर्म क्या होता है? पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, यानी हाइड्रोजन की मात्रा उसमें कितनी है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी नंबर 7 से 7.8। अगला Question है, निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है? ये Question तो हमको लगता है कि ऐसा कोई साल नहीं है जिसमें पूछा नहीं गया हो, लगभग साल ही पूछा गया, शायद कोनो एक साल छोड़ दिया होगा। निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है? तो लिथियम, कैल्शियम, कॉपर, आयरन। एगो में दिया था सोडियम को, सोडियम को चाकू से काटा जा सकता है। तो Question बात थोड़ा सा चेंज कर देता है, तो थोड़ा सा ध्यान करके इसको देखना। लिथियम, सोडियम ये सब एक ही ग्रुप का है, तो लिथियम दिया रहेगा तो लिथियम मारना, सोडियम दिया रहेगा तो सोडियम मारना। बहुत बार सोडियम करके पूछा हुआ है, बहुत बार क्या किया है, लिथियम करके पूछा हुआ है। हम पढ़ाए भी थे नोट्स में कि सोडियम, लिथियम ये सब ऐसे पदार्थ है, ये सब ऐसे वस्तु है जिसको जो है चाकू से हम काट सकते हैं। निम्न में से कौन आयनिक यौगिक है? निम्न में से कौन आयनिक यौगिक है? C A C L two, C A C L two, ठीक है, ये क्या है? आयनिक यौगिक है। सी नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, C A C L two ionic यौगिक है। निम्नलिखित में से कौन उपधातु है? या उम धातु लिखा गया, गलती है, उप धातु है, उपधातु। निम्नलिखित में कौन उपधातु है? लोहा होगा, कॉपर होगा, निकेल होगा, एसबी होगा, क्या होगा? 22 का आंसर क्या हो जाएगा? एसबी। बाकी जो है ये देखो उपधातु, ये सब धातु है। लोहा, एफी को लोहा बोलते हैं, लोहा, कॉपर, निकेल ये सब धातु है। एसबी जो है ये जो है हमारा क्या हो जाएगा? उपधातु है। प्रथम कार्बनिक यौगिक यूरिया का संश्लेषण किसने किया था? प्रथम कार्बनिक यौगिक पूछेगा, प्रथम कार्बनिक यौगिक क्या है? तो यूरिया है। अब यूरिया का संश्लेषण कौन किया था? तो यूरिया का संश्लेषण जो होता है बोहर ने किया था। कौन किया था? बोहर जो है एक वैज्ञानिक था जो अपने प्रयोगशाला में यूरिया का संश्लेषण किया था। अगला Question है, कैल्शियम कार्बाइड जल के साथ अभिक्रिया कर देता है। कैल्शियम कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए, कार्बाइड कर दिया, पता नहीं Question में क्या करना। कैल्शियम कार्बोहाइड्रेट जल के साथ अभिक्रिया करके क्या देता है? कैल्शियम जो होता है वो जल के साथ अभिक्रिया करेगा तो एथाइन देगा। क्या देगा? एथाइन देगा। एक बार देखते रहो ध्यान से।
ध्यान से इसको देखो, निम्नलिखित में कौन समावयवी है? समाय समावयवी है, तो समावयवी के लिए हम क्या करेंगे? देखो C two H five O H, C two H five O H और, और बगल में दिया और, तो इसे भी लिख सकते हैं C H three O C H three. ये क्या है? ये जो है समावयवी है, समावयवी है, तो सी नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। 25 का ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी नंबर, ठीक है। अगला है वर्ग वन के तत्व कहलाते हैं। देखो पीरियोडिक टेबल में वर्ग फर्स्ट होता है, उसके तत्व क्या कहलाते हैं? संक्रमण तत्व, क्षार धातुएं, क्षारीय मृदा धातुएं, लैंथेनाइड। भल तुम लोगों को पढ़ाए, क्या होगा, क्या हो जाएगा इसका? इसका आंसर हो जाएगा क्षार धातुएं। भल अभी लिखाइए रहे हैं तुम लोगों को, थोड़ा सा ध्यान दो इसमें, ठीक है। पौधे में शोषण क्रिया के अंतर्गत एडीपी के टूटने से कितनी ऊर्जा मुक्त होती है? पौधे में शोषण क्रिया के अंतर्गत एडीपी के टूटने से जो ऊर्जा मुक्त होती है वो कितनी ऊर्जा मुक्त होती है? तीस दशमलव पाँच किलो जूल पर मोल, इतनी ऊर्जा होती है। यानी पौधे में शोषण क्रिया के अंतर्गत एडीपी के टूटने से कितनी ऊर्जा मुक्त होती है? तो तीस दशमलव पाँच किलो जूल पर मोल। पादप में जाइलम उत्तरदायी होता है। पादप में जाइलम किस लिए उत्तरदायी होता है? जल का वहन करने के लिए। पादप में जाइलम जो होता है उत्तरदायी होता है वो जल का वहन करने के लिए। अगला, खुला परिसंचरण, परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है? खुला परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है? तो मनुष्य में, कॉकरोच में, घोड़ा में, ऊँट में। किसमें होगा? तो ये हो जाएगा कॉकरोच में। कॉकरोच में जो होता है खुला परिसंचरण तंत्र जो होता है वो बॉडी के अंदर रहता है, वो उसमें जो है पाया जाता है कॉकरोच में। कॉकरोच क्या करता है? सिर कटने के बाद भी चलता रहता है। कॉकरोच से सबसे ज़्यादा लड़की डरती है, है ना। कॉकरोच जो है लड़की को डराने में सबसे ज़्यादा काम कॉकरोच और छिपकली करता है, है कि नहीं। प्रतिवर्त क्रिया क्या? प्रतिवर्ती क्रिया, प्रतिवर्ती क्रिया क्या है? प्रतिवर्ती क्रिया क्या है? लार आना, रक्तदान, हृदय गति, सभी। तो प्रतिवर्ती क्रिया जो हो जाएगा वो सभी हो जाएगा। लार आना, रक्तदान करना, हृदय गति, रक्तदान जो होता है वो सब जो होता है प्रतिवर्ती क्रिया है। कोमल मस्तिष्क सुरक्षित रहता है। कोमल मस्तिष्क किससे सुरक्षित रहता है? मस्तिष्क गुहा में। कोमल मस्तिष्क जो होता है मस्तिष्क गुहा में सुरक्षित रहता है। मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन है? मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन है? रक्त कोशिका, मांसपेशियां, तंत्रिका कोशिका, सभी। मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका जो जाएगा तंत्रिका कोशिका है। यानी पूरा मानव का शरीर है, मान लो कि मानव का शरीर है, है ना, है ना, ये पूरा मानव का शरीर मान लो, तो इसमें जो तंत्रिका कोशिका आता है, ये तंत्रिका कोशिका है, ये सबसे बड़ी कोशिका माना जाता है, ठीक है। सबसे लंबी कोशिका कौन है? तंत्रिका कोशिका। ये भी Question कई बार पूछा गया हुआ है, थोड़ा सा ध्यान कर लेना, कई बार ये Question पूछा गया हुआ है। ये कौन है?
चलो यहाँ देखो, मुकुलन द्वारा प्रजनन किसमें होता है? मुकुलन द्वारा प्रजनन, यह भी कई बार Question पूछा गया ना, कहे ज्यादातर हम ऐसे Question रखे जो बार बार पूछा गया हुआ। मुकुलन द्वारा प्रजनन किसमें होता है? मुकुलन द्वारा प्रजनन किसमें होता है? ईस्ट में होता है। मुकुलन द्वारा प्रजनन किसमें होता है? अमीबा में, ईस्ट में, मलेरिया परजीवी में, पैरामीशियम में। तो ईस्ट में मुकुलन द्वारा प्रजनन जो होता है वो ईस्ट में होता है। फूल में नर जनन अंग होता है। फूल में नर जनन अंग किसमें होता है? तो फूल में नर जनन अंग जो होता है पुंकेसर में होता है। किसमें होता है? पुंकेसर में होता है। मनुष्य के 22 जोड़े क्रोमोसोम को क्या कहते हैं? मनुष्य में 22 जोड़ा क्रोमोसोम होता है, उसको क्या कहते हैं? ऑटोसोम, लिंग chromosome, X chromosome, Y chromosome. इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑटोसोम। ऑटोसोम कहते हैं। मनुष्य में जो 22 जोड़ा है, मनुष्य के 22 जोड़ा जो क्रोमोसोम है उसको हम ऑटोसोम कहते हैं, ऑटोसोम। पक्षी और चमगादड़ के पंख क्या होता है? पक्षी और चमगादड़ के पंख जो होता है समजात अंग है, क्योंकि पक्षी मतलब चमगादड़, तो पक्षी और चमगादड़ के अंग एक जैसा होता है, समजात अंग होता है। अगला, प्राथमिक उपभोक्ता क्या कहलाता है? प्राथमिक उपभोक्ता शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी, अपघटक। क्या हो जाएगा? तो प्राथमिक उपभोक्ता जो होता है शाकाहारी को प्राथमिक उपभोक्ता बोलते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता जो होता है पहले शाकाहारी को बोलते हैं। अगला, ओजोन के एक अणु में परमाणु की संख्या कितनी होती है? ओजोन के एक अणु में, ओजोन के एक अणु में परमाणुओं की 3 संख्या होती है। कितनी संख्या होती है? 3 संख्या। ओजोन के एक अणु में परमाणुओं की टोटल 3 संख्या होती है। कितना संख्या होती है? 3 संख्या होती है। पेट्रोलियम का उपयोग किस लिए होता है? मोटर वाहन में, जलयान में, वायुयान में, इनमें से सभी में। पेट्रोलियम का उपयोग किसमें होता है? पेट्रोलियम का उपयोग जो होता है मोटर वाहन में तो होबे करता है, जलयान में होबे करता है, जलयान मतलब शिप में भी होता है, वायुयान में भी होता है। यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर, इनमें से सभी। ठीक है, इंडिया से पाकिस्तान तक लकीर खींच दिए हैं। कोयला का मुख्य स्रोत क्या है? जलीय जीव, पौधे, चट्टान या सभी। कोयला का प्रमुख स्रोत क्या हो जाएगा? कोयला का प्रमुख स्रोत है पौधे। जब मेन मेन पौधे जो होता है वो मेन मेन पौधे जब टूट जाता है तो टूट करके जब ये धरती के अंदर जाता है, समुद्र के किनारे रहता है, तो यही हजारों साल के बाद कोयला बन करके धरती से निकलता है। जब पेड़ पौधे या समुद्री जीव जंतुएं जब समुद्र के किनारे जल में या धरती के अंदर दब जाता है, हजारों साल के बाद यही पौधा कोयला के रूप में बनता है और ये कोयला जो होता है प्रचुर मात्रा में होता है, है ना। तो कोयला का मुख्य स्रोत क्या है? पौधा। अगला, निम्न में से कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है? निम्न में से कौन सा पद? इसका आंसर क्या हो जाएगा? आई टू आर। ये जो होता है, आई क्या होता है? I for Current, resistance, I to R है तो आई इसमें ज्यादा होगा करेंट और रेसिस्टेंस, I to are. निम्न से कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है? आई टू आर. याद रखना आई टू आर जो होता है विद्युत शक्ति को निरूपित करता है। किसमें? विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित आई टू आर करता है। अगला, तांबे की तार की एक आयताकार कुंडली किसी चुंबकीय क्षेत्र में एक घूर्णी गति कर रही है। इस कुंडली में परित विद्युत धारा की दिशा में कितने परिभ्रमण के पश्चात परिवर्तन होता है? दो, एक, आधे, एक चौथाई। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आधा। ठीक है, ये ज्यादा उतना ऊपर नहीं। चलो अगला, निम्नलिखित में कौन पूर्ण रुद्ध भवन का उदाहरण है? पूर्ण रुद्ध भवन का उदाहरण कौन हो जाएगा? तो पूर्ण रुद्ध भवन का उदाहरण जो जाएगा अमीबा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अमीबा जो है पूर्ण रुद्ध भवन का उदाहरण है, पूर्ण रुद्ध भवन जो होता है। अगला, कौन सा अजैव निम्नीकरण कचरा है? टिश्यू पेपर, केले का छिलका, थर्मोकोल, इनमें से कोई नहीं। इसमें से क्या हो जाएगा? इसमें हो जाएगा थर्मोकोल जो है वो थर्मोकोल अजैव निम्नीकरण कचरा है। अजैव निम्नीकरण कचरा कौन हो जाएगा? थर्मोकोल। अगला Question, अगला Question है टिंडल प्रभाव प्रकाश की कौन सी परिघटना को प्रदर्शित करता है? टिंडल प्रभाव जो होता है वो प्रकाश की कौन सी परिघटना को प्रदर्शित करता है? तो ये जो जाएगा प्रकाश की परिकिरण का प्रदर्शित करता है, बाकी तीन गो का प्रदर्शित नहीं करता है। तो टिंडल प्रभाव प्रकाश की प्रकाश का परिकिरण परिघटना को प्रदर्शित करता है। पुष्प का नर जननांग क्या कहलाता है? पुष्प का नर जननांग जो होता है वह पुंकेसर कहलाता है। क्या कहलाता है? वो पुंकेसर कहलाता है। पुष्प का नर जननांग पुंकेसर कहलाता है। विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या होता है? विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र ये VVI Question है, और ऊपर का वाला जो भी हम दिखाए हैं ये भी VVI Question है, ये भी कई बार पूछा हुआ है। तो जे जे VVI है उस पर हम नोट कर दे रहे हैं, ध्यान दे दे रहे हैं, तो उसको थोड़ा एक बार ज़्यादा देख लीजिएगा, क्योंकि ये Question सब कई बार पूछा जा चुका है और बार बार Bihar Board जानबे करते हैं कि बिहार में बाहर है, नीतीश की सरकार है और Question के दोहराव है, बार बार Question अबे करता है, एक ही Question ज़्यादातर आएगा। और इस बार एग्जाम आती वोटिंग वोटिंग है तो थोड़ा हल्के Question रहेगा, इस तरह के Question रहेगा तो देख लीजिएगा। विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या होता है? ये Question तो हमको लगता है कि अथाह बार पूछा हुआ है, C A O C L two. विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या हो जाएगा? C A O C L two. क्या हो जाएगा? C A O C L two, C A O C L two, C A O C L two. ठीक है, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र। चलिए अगला, इसमें थोड़ा हमको भी विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र, ठीक है, सी ओ एस टू भी रहता है कहीं पर, सी एस ओ, ठीक है, यही रहने का। चलो बी नंबर, निम्न में से कौन गंगा प्रदूषण के लिए उत्तरदायी नहीं है? गंगा प्रदूषण मछली, गंगा में अगर मछली पालन कर रहा है तो ये उत्तरदायी है।
गंगा में कपड़ों को धोना, गंगा में अर्ध जले सबको बहाना। देखो कौन गंगा प्रदूषण के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो गंगा प्रदूषण के लिए उत्तरदायी जो नहीं है, गंगा में कपड़े धोना तो हेबे करे, गंगा में जल, गंगा में रासायनिक अपशिष्ट उत्सर्जन करना, गंगा में मछली अगर पाल रहा है तो ये प्रदूषण को उत्तर, उत्तरदायी होगा। तो हमको लग रहा है कि गंगा में मछली पालन अगर करोगे तो मछली पालन करने से कोई प्रदूषण नहीं फैलता है। बाकी अगर गंगा में कपड़ों धो रहा है, सरफ उरफ डालेंगे तो उसमें प्रदूषण होबे करेगा, और जला सबको बिक देता है, आधा जब बॉडी जो है जला रहता है आधा बिक देता है, तो उससे भी प्रदूषण फैलता है। रासायनिक अपशिष्ट जो है केमिकली सब अगर जा रहा है बड़े बड़े फैक्ट्री का तो उससे भी प्रदूषण होता है। तो निम्न से कौन गंगा प्रदूषण के उत्तरदायी नहीं है? तो गंगा में अगर मछली पाल रहे हैं तो उत्तरदायी नहीं है, क्योंकि हर नदी में मछली रहबे करता है। अगला, दांतों को साफ करने के लिए दंत मंजन प्राय क्या किस चीज के लिए होता है? तो क्षारीय, अम्लीय, <coughs> लवण युक्त, इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर क्या हो जाएगा? क्षारीय के लिए। दांतों को साफ करने के लिए दंत मंजन जो होता है वो क्षारीय के लिए प्राय प्रयोग किया जाता है। क्लोरीन के परमाणु की बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? क्लोरीन के, क्लोरीन के जो होता है परमाणु, क्लोरीन के परमाणु की बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो होता है वो सात होता है। क्या होता है? सात होता है। कितना होता है? सात होता है। सुगम, सुरगम किस राज्य की जल संग्रहण व्यवस्था है? सुरगम, सुरगम किस राज्य की जल संग्रहण व्यवस्था है? तो ये जाएगा केरल के। केरल में, केरल एक राज्य है जहां पर सुरगम जो होता है जल संग्रहण व्यवस्था है। तो पूछेगा जल संग्रहण व्यवस्था सुरगम जो है किस राज्य में है? तो केरल में। वायुमंडल में प्रकाश का कौन सा रंग यानी वर्ण जो होता है अधिक प्रकीर्णन करता है? ये भी Question most VVI है, कई बार Question पूछा जा चुका है, ये भी Question बहुत मतलब वीवीआई है। वायुमंडल में प्रकाश का कौन सा रंग, वायुमंडल में प्रकाश का नीला रंग जो होता है, नीला रंग सबसे अधिक प्रकीर्णन करता है। अगला Question, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक, most VVI Question, ये तो टेंथ में नहीं ट्वेल्थ में ज्यादातर पूछाता है, टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? विद्युत आवेश का एसआई मात्रक होता है कुलाम। क्या होता है? कुलाम। विद्युत आवेश का, विद्युत आवेश का किसका? विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? वो कुलाम हो जाएगा। समान अनुशिथिलन रक्तदाब होता है, समान अनुशिथिलन रक्तदाब कितना होता है? ये Question पर का ध्यान दे देना क्योंकि ये Question जो है थोड़ा tricky question है और बॉडी से रिलेटेड है, तो इसको वीवीआई हम लेकर के चलते हैं। तो समान अनुशिथिलन रक्तदाब जो होता है वो कितना होता है? तो वो अस्सी एम एम, अस्सी मिलीमीटर, अस्सी मिलीमीटर, अस्सी मिली ऐसे कुछ करके होता है। एम एम का मतलब मिलीमीटर, हाँ मिली डेसिमल होता है, मिलीमीटर होता है, यही। इनमें से कौन पादप हार्मोन है? कौन पादप हार्मोन है? तो इसमें से कौन पादप हार्मोन है? साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन जो है एक प्रकार के पादप हार्मोन है, साइटोकाइनिन।
चालक का प्रतिरोध निर्भर नहीं करता। चालक का प्रतिरोध किस पर निर्भर नहीं करता है? चालक का प्रतिरोध जो होता है वह चालक में प्रवाहित विद्युत धारा पर निर्भर नहीं करता है। चालक का प्रतिरोध निर्भर किस पर नहीं करता है? तो इस तीनों पर निर्भर करता है। अगर इसी Question को दोहरा उल्टा करते हैं कि चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है तो चालक की लंबाई पर, चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर, चालक के तापमान पर, तीन गो चीज पर चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है, लेकिन चालक में प्रवाहित विद्युत धारा पर निर्भर नहीं करता है। अगला, धोबिया सोडा का रासायनिक सूत्र, ये तो हमको लगता है कि बोर्ड मॉडल Question है। धोबिया सोडा, धोबिया सोडा मतलब धोने वाला सोडा। तो धोबिया सोडा का रासायनिक सूत्र क्या हो जाएगा? तो इसमें हो जाएगा N A two C O three into ten H two. N R लिखा रहेगा एग्जाम में, N A two C O three, इधर यहाँ दे देगा टेन एच टू ओ। याद रखना N A two C O three into ten H two O, धोबिया soda का रासायनिक सूत्र यही होता है। याद रहेगा? किसी प्रकार का कोई दिक्कत हो रहा है? समझ में आ रहा है? भेजा में भेज रहे हैं कि नहीं भेज रहे हैं? चलो अगला, रुधिर का कौन सा अवयव रक्त स्राव को रोकने में मदद करता है? रुधिर का कौन सा अवयव, रुधिर का कौन सा अवयव? तो प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स जो होता है रुधिर का एक अवयव होता है जो रक्त स्राव को रोकने में मदद करता है। अगला, निम्न में से कौन सा जीवाणु जनित रो-, रोग नहीं है? निम्न में से कौन सा जीवाणु जनित रोग नहीं है? जीवाणु जनित रोग कौन नहीं होगा? इसका आंसर आप जानते हैं, मस्सा। मस्सा जो होता है अपने मने निकल जाता है। गोनोरिया, सिफिल्स, इनमें सभी नहीं होगा, मतलब कि मस्सा। इनमें से कौन सा जीवाणु जनित रोग नहीं है? तो मस्सा जो होता है जीवाणु जनित रोग नहीं है। बाकी गोनोरिया, सिफिल्स जो होता है वो जीवाणु जनित रोग होता है। निम्न में से कौन सा पर्यावरण अनुकूलन नहीं है? पर्यावरण अनुकूलन कौन नहीं है? तो मोटरसाइकिल से चलना पर्यावरण के अनुकूल नहीं है। पैदल चलोगे तो पर्यावरण में कोई प्रदूषण नहीं फैलेगा। साइकिल से चलोगे तो साइकिल से प्रदूषण फैलता है? नहीं चलता है। लेकिन मोटरसाइकिल से पीछे से फटफटिया धुआं निकलता रहता है, है ना। तो ये जो होता है पर्यावरण के अनुकूल, अनुकूल मतलब पर्यावरण के विरुद्ध, अनुकूल, और प्रतिकूल मतलब पर्यावरण के जैसा, ठीक है। तो अनुकूल क्या हो जाएगा? मोटरसाइकिल से चलना। ये दोनों तो सही है, ये दोनों से चलता तो वातावरण प्रदूषित होबे नहीं करता। कोरोना जब आया था, कोरोना के समय बड़का बड़का फैक्ट्री बंद था तो हिमालय पर्वत दिख रहा था, पूरा नदी साफ हो गया था, यमुना नदी साफ हो गया था, गंगा नदी साफ हो गया था। लेकिन जैसे फिर खुला, फैक्ट्री का अलग अलग प्रकार के जल वहाँ दूषित जल गया, सब प्रदूषित हो गया। अगला Question है, निम्न में से किस धातु का गलनांक सबसे कम होता है? Most VVI Question है, हमको तो लगता है इसमें 25-30 Question हम ऐसे रख ले कि मोस्ट वीवीआई है, है ना। निम्न में से किस धातु का गलनांक सबसे कम होता है? सबसे कम किस धातु का होता है? सोडियम का, सोडियम एन ए। निम्न से किस धातु का गलनांक सबसे कम होता है? सोडियम का। अब सबसे कम होता है, इसी के लिए सोडियम को हम चाकू से काटते हैं। सोडियम और लिथियम ऐसा पदार्थ है, ऐसा तत्व है जिसको हम, ऐसा धातु है जिसको हम चाकू से काट सकते हैं। ये Question कई बार पूछा गया हुआ है। तो इकसठ का आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर, सोडियम, ठीक है। सोडियम जो है उसका गलनांक सबसे कम होता है, ऐसा धातु है, इसीलिए हम इसको चाकू से काट सकते हैं। बाकी एल्युमिनियम, कॉपर, इस सबको हम चाकू से नहीं काट सकते हैं, ठीक है।
निम्न में से किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है? फिजिक्स का Question है, ध्यान रखना, ये भी Question बड़ा पूछा गया है। निम्न में से किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है? समतल दर्पण, उत्तल लेंस, अवतल दर्पण, इनमें से सभी। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर, उत्तल लेंस के जो होता है दूरी धनात्मक होता है। इसका मतलब है कि अवतल दर्पण के अवतल लेंस, अवतल लेंस होना चाहिए, दर्पण नहीं, तो अवतल लेंस के क्या हो जाएगा? अगर अवतल लेंस रहेगा तो उसका नकारात्मक हो जाएगा। ठीक है, अगला, निम्न में से कौन सा उपधातु है? उपधातु पूछ रहा है जिंक, कैल्शियम, गैलियम, कार्बन, कौन सा धातु, कौन सा उपधातु है? तो देखो धातु जो होता है वो अलग होता है और उपधातु अलग होता है। गैलियम जो हो जाएगा, गैलियम ये जो हो जाएगा उपधातु हो जाएगा, जिंक, कार्बन और ये जिंक, कैल्शियम और कार्बन जो हो जाएगा धातु है, और गैलियम जो उपधातु है। कौन सा अधातु कमरे के तापमान पर तरल अवस्था में पाया जाता है? मरकरी, पारा, कई बार Question पूछा गया हुआ है और पूछा गया कि कौन सा धातु कमरे के तापमान पर जो है द्रव अवस्था में पाया जाता है। यहाँ तरल के जगह पर अब एग्जाम में पूछा हुआ है द्रव अवस्था में पाया जाता है, तो द्रव अवस्था में कौन सा Question, कौन सा हो जाएगा, कौन सा ऐसा पदार्थ है, तत्व है जो अधातु है जो कमरे के तापमान पर तरल अवस्था यानी द्रव अवस्था में पाया जाता है। इसका आंसर जानते हो सब आदमी, है ना। अगर धातु पूछेगा तो मार देना पारा, लेकिन अधातु है तो अधातु में मार देना ब्रोमीन। अधातु में क्या मारना? ब्रोमीन। अगर धातु पूछेगा तो पारा होगा, मरकरी पारा। ये Question पूछा हुआ है सीधा करके कि कौन सा धातु, अगर पूछेगा कौन सा धातु कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाया जाता है तो मरकरी। और वही पूछेगा कौन सा अधातु तो ब्रोमीन। अधातु पूछेगा तो ब्रोमीन, अधातु पूछेगा तो मरकरी पारा। ठीक है, निम्न में से कौन सा स्वच्छ ऊर्जा स्रोत है? निम्न में से कौन सा स्वच्छ ऊर्जा स्रोत है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्राकृतिक गैस जो है वो स्वच्छ ऊर्जा स्रोत है। प्राकृतिक गैस प्रकृति से लिया गया गैस। स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। स्वपोषी पोषण के लिए क्या आवश्यक है? आवश्यक है कि पूर्ण हरित हो यानी हरा भरा हो, सूर्य का प्रकाश पड़ेगा तो वो प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया से भोजन बनाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड उसमें जाना चाहिए। तो इसका मतलब है कि इनमें से सभी इसका आंसर सही हो जाएगा। इंडिया से पाकिस्तान, पटना से पाकिस्तान, स्वपोषी पोषण के लिए। अगला, निम्न में से कौन सा संबंध सत्य है? कौन सा संबंध सत्य है? V बराबर आई, आई बटे आर, V बराबर हो गया आई बटे आर, आई आर बटे आई है, एगो V बराबर क्या हो जाएगा? आर बटे आई, एगो हो जाएगा V बराबर I R, एगो V बराबर I R to यानी I R square. तो इसमें से कौन सा संबंध सत्य है बताओ। ये Question भी कई बार पूछा हुआ है और टेंथ और ट्वेल्थ के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो टेंथ वाला के लिए तो सबसे पहले टेंथ वाला के लिए वीडियो बना रहे हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा? V बराबर I R, यानी V बराबर I R, ये सत्य है, बाकी सब असत्य है। V बराबर I R होता है, I बराबर V बटे आर होता है, ठीक है, आर बटे V।
निम्न में कौन एक लिंगी एक लिंगी पुरुष पुष्प है? एक लिंगी पुरुष पुष्प कौन हो जाएगा? एक लिंगी पुष्प जो है वो कौन हो जाएगा बताओ? पपीता पुष्प, गढ़हल, गढ़हल मतलब ओढ़हुल, सरसों पुष्प, ये सब नहीं। तो एक लिंगी पुष्प जो जाएगा जिसमें एक प्रकार का पुष्प होता है, पपीता में एक ही पुष्प रहता है, फल होता है, फूल होता है, उसी से फल बन जाता है। बाकी सरसों में देखते हो और एक प्रकार का फूल रहता है, ओड़हुल में देखते हो बहुत सारा फूल निकलता है, गुलाब में तो अजीब रहता है, लेकिन पपीता जो होता है वो देखते हो एक लिंगी पुष्प होता है। ठीक है, अगला, निम्न में कौन एक उभयलिंग जन उभयलिंग जंतु है? उभयलिंग जंतु कौन हो जाएगा? तो केचुआ जो है उभयलिंग जंतु है, उभयलिंगी जंतु जो होता है केचुआ होता है। पादपों में पाया जाने वाला वृद्धि हार्मोन निम्न में से कौन सा है? पादपों में पाए जाने वाला हार वृद्धि हार्मोन निम्न में से कौन सा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जिब्रेलिन। क्या हो जाएगा? जिब्रेलिन जो है पादपों में पाया जाने वाला वृद्धि हार्मोन है। कौन सा हाइड्रोकार्बन सबसे सरल यौगिक है? कौन सा ऐसा हाइड्रोकार्बन है जो सबसे सरल यौगिक सरल यौगिक है? सरल यौगिक के लिए हम क्या करेंगे? सरल यौगिक के लिए हम मीथेन को लेते हैं। किसको लेते हैं? मीथेन को। कौन सा हाइड्रोकार्बन सबसे अधिक सबसे अधिक सरल होता है? कौन होता है? मीथेन। अगला, संगमरमर का रासायनिक सूत्र, VVI Question हूं, इसको बोर्ड में डल लेकर चलो। संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या हो जाएगा? तो संगमरमर का रासायनिक सूत्र हो जाएगा सी ए सी ओ थ्री। हमारा लगता है वही वाला में हमको लग रहा गलती है। सी ए ओ एच टू हो जाएगा विरंजक चूर्ण का, तो संगमरमर का रासायनिक सूत्र हो जाएगा सी ए ओ था उसमें, उसमें जो चूर्ण बताए थे वो अति विरंजक चूर्ण बताए थे उसमें कौन था? सी ए ओ था उसमें, है सी ए ओ सी ओ थ्री था, नहीं सी ए ओ, तो ठीक होगा। अब इसमें संगमरमर का रासायनिक सूत्र है C A C O three, C A C O three जो है वो संगमरमर का रासायनिक सूत्र दे रहा है। कौन होगा? सी ए सी ओ थ्री जो है संगमरमर का रासायनिक सूत्र हो जाएगा। सी ओ एच टू अलग होता है, चलो चलो ठीक है, इसको ध्यान रखना। तो बहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर। बहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर। अगला, किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है? किसी भी अंतरिक्ष यात्री को आकाश होता है वो काला प्रतीत होता है। ठीक है, कैसा प्रतीत होता है? काला। किसी अंतरिक्ष यात्री यहां से देखने पर आकाश तुमको नीला प्रतीत होता है, लेकिन वहां से ऊपर से देखोगे तो हमको जो अति जो भी अंतरिक्ष यात्री जाएगा, नील आर्मस्ट्रांग गया था, ठीक है, तो जो भी अंतरिक्ष यात्री ऊपर जाएगा उसको अंतरिक्ष जो है स्पेस जो है काला प्रतीत होगा। कैसा प्रतीत होगा? काला प्रतीत होगा। मेरुरज्जु निकलता है, मेरुरज्जु किससे निकलता है? प्रमस्तिष्क से, अनुमस्तिष्क से, पौंस से, मेडुला से। किससे निकलता है? ये प्रमस्तिष्क से निकलता है, मेरुरज्जु प्रमस्तिष्क से निकलता है। अतिभारण के समय विद्युत परिपथ में विद्युत धारा का मान क्या होता है? अतिभारण के समय विद्युत परिपथ में जो होता है विद्युत धारा का मान कैसा होता है? विद्युत धारा का मान जो होता है परिवर्तित नहीं होला, होला ये होता होता भोजपुरिया भाषा लिख दिया होला होता है। किसी कोष में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? किसी भी कोष में इलेक्ट्रॉनों को अधिकतम संख्या कितनी होती है? कितनी होती है? तो टू एन स्क्वायर से मैक्सिमम ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाते समय इसका प्रयोग होता है टू एन स्क्वायर। अगला Question है, ओजोन परत किस हानिकारक विकिरण से पृथ्वी को सुरक्षा प्रदान करता है? अवरक्त विकिरण, तापीय विकिरण, पराबैंगनी विकिरण, इनमें से सभी। इसका आंसर क्या हो जाएगा? पराबैंगनी विकिरण जो होता है ओजोन परत उसको रोकता है, न तो उसके वजह से लोगों को कैंसर रोग हो जाएगा, तो उसको रोकने में काम कौन करता है? ओजोन परत। ऑक्सीजन के दो परमाणु के बीच कितने आबंध बने होते हैं? ऑक्सीजन के दो परमाणु के बीच होता है द्विबंधी, द्वि आबंध होता है। कितना आबंध होता है? द्विबंधी आबंध होता है। हमारा शरीर किस पीएच परास के बीच कार्य करता है? तो दो बार Question आ गया, सेवन से सेवन पॉइंट एट तक, ठीक है, सेवन से सेवन पॉइंट एट तक काम करता है। नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन कहाँ होता है? तो नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन जो होता है वह कॉर्निया के बाहर पृष्ठ पर होता है, कॉर्निया के बाहर ही पृष्ठ पर होता है। तो टोटल हम आपको अस्सी Question करा दिए हैं, इसमें से हम।